हेलो फ्रेंड, आज संडी स्पेचल में आपके लिए हम लेके आए हैं कुछ रोचक जानकारिया, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो, पोस्ट नमबर वन, क्या आप जानते हैं दोस्तों, दुनिया की सबसे बुद्धिमान बशली कौन सी होती है, इसका जवाब ह है डॉल्फिन, उपर जो इमेज दी है दोस्तों, तो यह मचली का नाम है डॉल्फिन, जो सबसे बुद्धिमान मचली कहलाती है, चलते हैं अगले पोस्ट की तरफ, पोस्ट नमबर दू, दुनिया की यदि जहरिली चिपकली की हम बात करें, तो इस चिपकली का नाम होता ह है हिलो डर्मा, उपर जो चिपकली की इमेज दी है दोस्तों, तो इस जदी चिपकली की हम बात करें, इसका नाम होता है हिलो डर्मा, चलते हैं अगली पोस्ट की तरफ, पोस्ट नमबर खड, सौर मंडल में वरतमान समय में दी हम बात करें, तो टोटल आठ ग्रहे, पहले तो पहले 9 ग्रहा थे, कौन सा ग्रहा को हटा दिया गया, इस ग्रहा का नाम है Pluto, जिसे हम यम के नाम से भी जानते हैं, तो इसे बौने ग्रहा की शेणी में रख दिया गया, जिसकी वज़ा से अब यदि वर्तमान समय में हम बात करें, तो सिर्फ और सिर्फ 8 ग्रहा है, यहां तोटल 8 ग्रहा है, जो वर्तमान समय में सौर मंडल में इस्तित है, चलते हैं अगली पोस्त की तरफ, पोस्त नमबर 4, मरी हुई चीटी में एक रसायन निकलता है, जिससे अन चीटियों को उसकी म्रत होने का पता चलता है, रोचक बात यहां है, कि यह यदि रसायन किसी जि रोचक जानकारी है, दोस्तों, कैसे लगी आज किया रोचक जानकारी, कमेंट बोक्स में जरू टैप करें, चलते हैं अगली पोस्त की तरफ, पोस्त नमबर 5, हर दिन 30 मिनट का व्यायाम करने से, आपको 10 प्रतिशत आपका जो दिमाग है, यहां समार्ट बनता है, क्या है यदि आप डेली बेसिस पे 30 मिनट का व्यायाम करते हैं, तो आपका जो दिमाग है, यहां 10 प्रतिशत अधि इसमार्ट हो जाता है, चलते हैं अगली पोस्त की तरफ, पोस्त नमबर 6, एक केकड़े का जो खून है, यहां कौन सा होता है, रंग हीन, आक्सिजन मिलने के तो इस से इसका कलर जो है, यहां नीला कलर का हो जाता है, चलते हैं अगले पोस्त की तरफ, पोस्त नमबर 7, इनसान की सबसे छोटी हड़ी के दिम बात करें, तो यहां हड़ी होती है कान में, और जिसका नाम है स्टैपिज, कई बुक में इसका नाम स्टैपिज भी दिया ह हुआ है, तो सबसे छोटी हड़ी के दिम बात करें, तो यहां कान में होती है, और इसका नाम क्या है स्टैपिज, चलते हैं अगले पोस्त की तरफ, पोस्त नमबर 8, इनसान की सबसे बड़ी हड़ी के दिम बात करें, तो यहां होती है जांग की हड़ी, अब इस हड़ी का नाम क्या है तो इस हड़ी का नाम होता है फीमर पिक इनसान की सबसे बड़ी हड़ी कौन सी होगी जांक की जिसका नाम है फीमर चलते हैं अगले पोस्ट की तरफ पोस्ट नमबर 9 दुनिया में 11 पतिशत लोग यहां लेप्ट हेंड का इस्तमाल करते हैं यहां भी आपके पोस्ट नमबर 10 खाने का स्वाद जो है उसमें लार मिलने के बाद ही आता है दोस्तों जो हम खाना खाते हैं इसका स्वाद हमें तब ही आता है जब हमारे भोजन में लार मिलना लगता है तो दोस्तों यहां पे हमारी आज की तो दस पोस्ट थी जो दस जानकरिया थी आपक पर चाते हैं तो इसे भी comment box लें जरूर टाइब करके बताएं वीडियो को like करना वाश शेर करना ना भूलें साथी साथ चैनलों को subscribe नहीं किया है तो please चैनलों को subscribe जरूर कर लें और latest notification पाने के लिए bell icon को जरूर प्रेस करें दोस्तों यह सारी पोस्तें आपको इंस्टाग्र रहने के लिए अपना प्यार वाइस ने ऐसे ही देने के लिए धनिवाद दूस्तों आप सभी का जय हिंद जय भारत जय मादार